तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग, स्वागत है आप लोगों का RG Car Review चैनल में। तो आज आपके लिए लेके आए हैं एक और नई वीडियो जो कि है exter के SX वेरिएंट की। भाई इसमें आपको सीएनजी भी देखने को मिलती है और इसमें आपको नॉन सीएनजी भी देखने को मिलती है। आज मैं बताने वाला हूँ नॉन सीएनजी के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात की जाए भाई इसके प्राइस के, तो आपको 8 लाख रुपए ये कॉस्ट करता है, यानी कि 7,99,990 एक्स रूम कॉस्ट ये करता है। और सारी चीज़ें स्पेसिफिकेशंस वगैरह इसके जानेंगे तो आपको आगे चल के 1.2 लीटर इसमें इंजन देखने को मिल जाता है जो कि आपको बीएचपी वगैरह प्रोड्यूस करता है। वो सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करें तो यहाँ पे exter की बैजिंग देखने को मिलती है, hyundai का लोगो, और आपको डीआरएल्स जो हैं वो आपको एच शेप में देखने को मिल जाती हैं, जो कि एलईडी डीआरएल और प्रोजेक्टर हेडलैम्प भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। और फ्रंट लुक देखेंगे तो एक बाइड एक माइक्रो एसयूवी वाला लुक जो है वो आपको प्रोवाइड कराती है ये। फ्रंट में जो इसकी पियानो ब्लैक कलर की ग्रिल देखने को मिलती है ना, बम्पर से जस्ट ऊपर वाली, वो काफ़ी ज़्यादा प्यारा लुक प्रोवाइड कराती है। जो इसकी स्किड प्लेट है वो आपको मेटेलिक ग्रे कलर में देखने को मिलती है, वो भी एक अपने आप में अच्छा सा लुक प्रोवाइड कराती है। ऊपर आपको ऐसा लगेगा बोनट और बम्पर के बीच में जैसे कि आपको कनेक्टिंग डीआरएल्स देखने को मिलती हैं, तो ऐसा नहीं है, कनेक्टिंग डीआरएल्स नहीं होती हैं भाई। फेंडर नीट एंड क्लीन देखने को मिलता है। व्हील साइड क्लाइडिंग अच्छी खासी चौड़ी देखने को मिलेगी। हाइपर स्टाइल व्हील आपको देखने को मिलता है जिसमें आपको सिल्वर और ग्रे कलर की फिनिश देखने को मिलती है। आपको ये लगेगा कि ये आपको केवल अलाय का लुक प्रोवाइड करा रहा है, बट ये असल में हाइपर स्टाइल व्हील ही आपको देखने को मिलता है। O R B M body colour देखने को मिलता है और टर्न इंडिकेटर एलईडी में ओ आर बी एम्स पे ही आपको देखने को मिल जाता है, जो कि कुछ इस टाइप से आप देख पा रहे होंगे। और ऑटो फोल्डेबल ओ आर बी एम्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो अगर कहीं और बात की जाए की की, तो की में आपको तीन फीचर देखने को मिल जाते हैं, मतलब सेंटर लॉकिंग वाला एक तो लॉक अनलॉक और बूट ओपनर का भी ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल जाता है। अगर और कुछ बात करें इसके अंदर की, तो आपको इसमें चारों पावर विंडो, इलेक्ट्रिकल स्विच, मतलब जो बूट ओपनर है वो तो आपको अंदर देखने को मिलेगा, लेकिन जो है अब इंटीरियर की बात की जाए तो इंटीरियर में जो है वो आपको कुछ इस टाइप से डैशबोर्ड प्रोवाइड कराती है। अब hyundai की जो प्रीमियमनेस है वो तो आप लोग जानते हैं, प्रीमियम तो है, और hyundai अपनी गाड़ियों को प्रीमियम तो रखती ही रखती है। और स्टीयरिंग व्हील की अगर बात की जाए तो स्टीयरिंग व्हील तो कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, बट जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड कराता है, क्योंकि उसका लुक में जो है अपने आप में ही एक अलग सी बात है, क्योंकि पूरा डिजिटल में आपको देखने को मिल जाता है। एक तरफ आपको सीएनजी की बैजिंग देखने को मिल रही है, एक तरफ आपको पेट्रोल वाला, क्योंकि जिस वेरिएंट में हम बैठे हैं ये सीएनजी वाला वेरिएंट है। अगर हम नॉन सीएनजी वेरिएंट में जाएंगे तो आज हम नॉन सीएनजी वेरिएंट की ही बात कर रहे हैं, तो वो आपको फीचर्स वगैरह जो है सेम प्रोवाइड कराएगा, बस फ़र्क इतना होगा कि आपको इसमें सीएनजी मिलेगी और उसमें नॉन सीएनजी देखने को मिल जाती है। अगर बात की जाए और कुछ इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो इंफोटेनमेंट सिस्टम जो है वो आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है, जिसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे फीचर्स आपको सपोर्ट करता है, बट वायर के थ्रू ही सपोर्ट करेगा और आपको वायर लगा के ही ये फीचर जो है चला सकते हैं, अदरवाइज नहीं। पार्किंग कैमरा इसमें देखने को आपको मिल जाता है, बट अच्छी बात है आपको एसी कंट्रोल्स जो हैं वो आपको ऑटोमेटिक देखने को मिल जाता है, विद डिजिटल एलईडी डिस्प्ले के साथ आपको देखने को मिल जाता है ये। और यहीं पे अगर मैं आप लोगों को बताऊं, इंजन जो है 1.2 लीटर देखने को मिलता है, 82 bhp power देखने को मिलती है, 113.8 Nm का टॉर्क देखने को मिलता है। कुछ इस टाइप से फेज टू इंजन आपको इसमें देखने को मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पचासी एम एम इसमें देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं और कुछ फीचर्स की। गियर नॉब आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, 5 स्पीड मैनुअल गियर आपको देखने को मिलता है, ऑटोमेटिक मैनुअल दोनों ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। कप होल्डर देखने को मिलता है, छोटा सा स्पेस देखने को मिलेगा और उसके साथ साथ I R B M जो है वो आपको डे एंड नाइट फीचर के साथ देखने को मिल जाएगा। और ऊपर जो आपके रूम लाइट्स हैं, रीडिंग लाइट्स, वो आपको हैलोजन में देखने को मिलती हैं। कोई भी एलईडी का ऑप्शन अंदर देखने को नहीं मिलेगा आपको। और आपको माइक की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। कमाल की चीज़ जो है इस वेरिएंट से आपको सनरूफ स्टार्ट हो जाता है, जो कि इसमें आपको इलेक्ट्रिकल ओपनिंग सनरूफ देखने को मिल जाते हैं, जिसके स्विचेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और इसमें जो है वो पीछे भी रीडिंग लाइट जो देखने को मिलती है वो भी हैलोजन में ही देखने को मिलती है। वैनिटी मिरर देखने को मिलेगा, बट वैनिटी मिरर जो है वो आपको थोड़ा सा और गाड़ियों के कंपेरिजन में बड़ा देखने को मिलता है। अगर कहीं और बात करूं मैं इसके कुछ डैशबोर्ड में, तो डैशबोर्ड में जो आपको देखने को मिलता है ग्लोव बॉक्स, वो आपको उससे ऊपर भी छोटा सा स्पेस देखने को मिलता है। सफिशिएंट स्पेस के साथ आपको ग्लोव बॉक्स देखने को मिल जाएगा। ऊपर आपको चारों पावर विंडो के स्विच के साथ साथ आपको पर्टिकुलर हर विंडोज़ पे आपको पावर विंडो के स्विच देखने को मिल जाएंगे। एक और चीज़ जो है एस वेरिएंट से इसमें चेंज देखने को मिलती है, जो कि इसमें सिटिंग में फैब्रिक के साथ आपको लेदर का भी काम देखने को मिल जाता है इस वेरिएंट में। डोर ड्राइवर साइड में आपको चारों पावर विंडो के स्विच, अनलॉक, लॉक का ऑप्शन, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल और इलेक्ट्रिकल फोल्डेबल ORVMs का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। ये भाई सीएनजी वेरिएंट है, तो सीएनजी वेरिएंट में आपको सीएनजी टू पेट्रोल कन्वर्ट करने के लिए और स्विच अलग से डेडिकेटेड देखने को मिल जाएगा। अगर ये पेट्रोल वेरिएंट में आप जाएंगे तो ये आपको देखने को नहीं मिलता है। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता दूं, अगर आप पेट्रोल वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाता है एस एक्स वेरिएंट में। अगर आप पेट्रोल नहीं लेते हैं, सी एन जी लेते हैं तो आपको उसमें क्रूज कंट्रोल जो है वो आपको देखने को नहीं मिलता है। ऑडियो स्टीयरिंग रिमोट कंट्रोल्स जो है वो आपको दोनों में देखने को मिल जाते हैं। और इंटीरियर का अगर एक शब्द में कहूँ तो भाई इंटीरियर तो इंटीरियर है जो कि hyundai बना के देता है, एक प्रीमियम जो फील होता है वो आपको बना के देती है। बात करते हैं रियर सीट्स की, तो रियर सीट्स की अगर देखेंगे तो डोर ओपन करेंगे तो डोर हैंडल जो है बॉडी कलर देखने को मिलता है। डोर में इसमें भी आपको पावर विंडो का स्विच, एक बॉटल होल्डर, स्पीकर्स की प्लेसमेंट आपको चारों डोर्स में देखने को मिल जाता है। फैब्रिक में सीट्स देखने को मिलती हैं। उसी के साथ साथ पीछे आपको रियर एसी बैंड भी देखने को मिल जाता है। हालांकि इसमें आपको रियर एसी बैंड के साथ साथ नीचे आपको बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिल रहा है। और हाइट एडजस्टेबल मतलब एडजस्टेबल जो इसका पीछे वाला हेडरेस्ट है वो भी आपको देखने को मिल जाता है। मतलब कहीं भी कमी नहीं छोड़ी है पंच को टक्कर देने में, और डायरेक्ट कंप्लीट करती है भाई पंच से। और पंच का अगर इस वाले मॉडल से कंपेयर करेंगे तो वो जो है वो आपको अकम्प्लिश डीजल वाले मॉडल से आप कंपेरिजन कर सकते हैं या अकम्प्लिश वेरिएंट से कंपेरिजन कर सकते हैं। उसमें ऊपर देखेंगे तो आपको वही आपको सनरूफ वगैरह सब चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। और इंटीरियर आपको एक बार दिखाऊँ तो कुछ इस टाइप से आपको पूरा देखने को मिल जाता है। रूफ जो है वो आपको वाइट कलर में देखने को मिलती है, नीचे जो है ब्लैक ऐसे ग्रे टाइप का आपको देखने को मिलता है फील। तो डोल टोन में आपको इसका इंटीरियर जो है देखने को मिल जाता है और स्पेस वगैरह काफ़ी ठीक देखने को मिल जाता है, लेकिन व्हील बेस जो है वो आपको पंच से कम देखने को मिलता है। बाकी अगर बात करूँगा रियर प्रोफाइल की तो रियर प्रोफाइल से भी लुक जो है एक अपने आप में अच्छा सा प्रोवाइड कराती है। वही आपको एलईडी टाइल लाइट्स देखने को मिल जाती है, बैक लाइट देखने को मिलती है, एस एक्स की बैजिंग देखने को मिलती है नीचे। उसी के साथ साथ जो पीछे पियानो ब्लैक कलर का काम किया गया है काफ़ी अच्छा लुक प्रोवाइड कराता है। exter की बैजिंग, आपको पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं, रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा और उसी के साथ साथ आपको hyundai का लोगो जो है वो देखने को मिल जाता है। इसमें सीएनजी की बैजिंग देखने को मिलती है, नॉन सीएनजी वाले में बैजिंग देखने को नहीं मिलती। रियर वाइपर नहीं मिलेगा भाई, लेकिन रियर डिफॉगर आपको जरूर देखने को मिल जाता है। ऊपर shark fin antenna, roof rail भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। ये पार्किंग कैमरा और इलेक्ट्रिकल बूट ओपनर आपको देखने को मिल जाता है। पार्सल ट्रे के साथ बूट देखने को मिलता है। पेट्रोल और नॉन सीएनजी, सीएनजी और नॉन सीएनजी वेरिएंट में भी आपको सीएनजी में आपको स्पेस देखने को इतना ज़्यादा नहीं मिलता है, लेकिन नॉन सीएनजी में आपको तीन सौ इक्यानवे लीटर का बूट स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। ये सीएनजी वाला वेरिएंट है, बट आप लोगों को बताना ज़रूरी था क्योंकि सारे फीचर्स सिमिलर देखने को मिल जाता है, बट उससे ज़्यादा का क्रूज कंट्रोल जो है वही आपको देखने को मिलता है, बूट स्पेस ज़्यादा आपको देखने को मिल जाता है। तो इस टाइप से ये आपको पूरा वीडियो दी। और वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you for watching.